हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आप सबी को मेरा प्यार भरा नमस्कार आज मैं आपके साथ सेयर करूंगी लेट्यूस की हारवेस्टिंग टिप्स की हम किस तरीके से लेट्यूस के पत्ते इसमें से ले सकते हैं ये देखिए ये मेरे लेट्यूस के दो प्लांट हैं और दोनों अलग-अलग कलर के हैं। ये दो कलर समय आते हैं और ये बहुत ही सुन्दल लगते हैं। और छोटे बड़े आप किसी भी पौट में इनको लगा सकते हैं। और एक बात का ध्यान रहे लेट्यूस की जो मिट्टी है वो हमेशा मॉइस्ट रहनी चाहिए नहीं तो जो इसके ये पत्ते हैं वो बिल्कुल मुर्जा से जाते हैं और तो अब हम इसकी हार्वेस्टिंग टिप्स की बात करेंगे तो सबसे पहली टिप ये है कि लेट्यूस की पत्तों को आप जब सलात की रूप में खाते हैं तो आप उसी समय इन्हें तोड़ें पहले से अगर आप इन्हें तोड़के रख देते हैं तो ये बहुत ही मुर्जा से जाते हैं इसलिए आप उसी समय तोड़ें जब आप इनको हो खाते हैं और दूसरी टिप्स यह कि लेट्व के पत्तों को आप कभी भी इस जगों से ना टोड़ें यह देखिए उपपर से कभी भी ने टोड़ें कोधी जो यह उता है यह हिस्सा है यह इसका ग्रोइंग पॉइंट है और यहीं से नए नए जो पतिया हैं वो बड़ी होके इसके अच्छे से बड़े से पत्ते बन जाते हैं तो हमें करना क्या है हमें ये देखी जो सबसे नीची ये का पार्ट है हमें इस जगों से इसके पत्तों को टोड़ना है ये देखिए इस तरीके से जो भी आपको पुराना पत्ता लगे पहले आप उसे टोड़ और यह देखिए मैंने थोड़ा सा उपपर से टोड़ा है इतना छोड़ दिया है इसी तरीके से आप भी टोड़ें अगर आप इस तरीके से अपने प्लांट में से पत्ते टोड़ेंगे तो यह प्लांट हमारे लंबे टाइम तक बने रहेंगे लेट्यू सैलेड में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और साथ ही यह हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी रहता है यह देखिए और जो इनके पत्ते का कलर है यह काफी ज़्यादा खुपसूरत भी लगते हैं यह पत्ते आप डेकोरेशन के हिसाब से भी ल यह प्लांट करएं से मुआ प्लाइट से सुटाइब का शा वांवा good ग्र्म आप शलाइघ तो अब И सिट लगाने तो अभी इन लगाने का कोई मतल्ब नहीं अगर क्योंकि इनको सितंबर लास्ट या अक्टूबर पर ही सीट से ग्रो किया जाता है अगर आपको नरसरी पर कहीं पर यह प्लांट मिलते हैं तो आप इनके प्लांट ले लें क्योंकि अभी कुछ टायम बाद इस में से सीट निकलंगे और फिर हम इनके सीट से नेक्स्ट बहुत सारे नए प्लांट बना सकते हैं अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद